Study I Q I A S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों क्या आपको पता है कि Millets के माध्यम से हम दुनिया भर में जो पॉवर्टी है, जो भुखमरी है, उसको काफी हद तक रिड्यूस कर सकते हैं। और यही कोशिश हो रही है भारत की 2023 में कि मिलेट को ज्यादा से ज्यादा प्रमोट किया जाए। यहां पर आप एक बड़ी खबर देख पाएंगे, millet cuisines of India make waves in China as Indian mission celebrate international year of millet. मतलब कि धीरे धीरे हर एक देश के अंदर जो Millets का क्रेज है वो बढ़ता जा रहा है। इसको लेकर भारत जो है वो एक नया इनिशिएटिव लॉन्च कर रहा है, M double I R A Meera. तो इसको डिटेल से जानेंगे यहाँ पर क्या चीजें हो रही हैं, क्या होता है, इससे फायदा क्या है, काफी कुछ जानने को है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा आज से हमारा जो UPSC क्रैक करने का बैच है, मतलब कि अगर आप इस साल 28 ऑफ मई को UPSC prelims लिख रहे हो तो ये SIP plus वाला बैच है, इसको ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि इसके अंदर 200 से भी ज्यादा घंटे के लाइव क्लासेज यहां पर कराए जाएंगे। करंट अफेयर स्टैटिक, स्टैटिक का जो प्रिपरेशन होता है इंटीग्रेटेड वो कराया जाएगा, बुक्स आपके घरों तक भेजे जाएंगे, ऑल इंडिया ओपन टेस्ट आप दे सकते हैं। ये सारी चीजें बहुत कम रेट पर। आपको सिंपली हमारे वेबसाइट ऐप पर जाना है या फिर कमेंट सेक्शन में जाइए, वहां पर यूज करिए code Ankit live to get maximum discount. इसके अलावा अगर आप 2024-25 मतलब कि जो भी आप कोर्स लेना चाहते हो studyiq पर, EPFO का भी जो कोर्स है दोस्तों वो आपका थर्ड मार्च से स्टार्ट हो रहा है। आपको यूज करना है code Ankit live to get maximum discount. And इसके अलावा और अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं एग्जैक्टली हुआ क्या है। देखिए Millets जो कि एक ऐसा सीरियल है, एक ऐसा अनाज है, और ये भारत के अंदर अगर आप देखोगे और कई ऐसे देशों के अंदर प्री हिस्टोरिक टाइम से चलता आ रहा है, और ये सारी चीजें कई देशों में धीरे-धीरे पॉपुलर हो रही हैं। स्पेशली यहां पर जो खबर आई है कि चाइना के अंदर जो कई सारे रेस्टोरेंट्स हैं, भारतीय रेस्टोरेंट्स हैं, वहां पर बड़ी मात्रा में इसकी, इसको जो है परोसा जा रहा है, इसको लोगों को खिलाया जा रहा है। और स्पेशली क्योंकि जो इंडियन डिप्लोमेटिक मिशंस हैं चाइना के अंदर, उन्होंने सेलिब्रेट किया है international year of millets 2023। 2023 आप ध्यान रखना है आपको कि इसको भारत के द्वारा प्रपोज किया गया था कि भारत चाहता था कि जो Millets है उसको दुनिया भर में ज्यादा से ज्यादा उगाया जाए, क्योंकि हम जानते हैं कि इसके माध्यम से जो भुखमरी है उसको काफी हद तक कम किया जा सकता है। और इसको एंडोर्स भी किया गया, सपोर्ट किया गया था by food and agriculture organisation और साथ ही साथ यूनाइटेड नेशन की जनरल असेंबली में सेवेंटी फिफ्थ जो सेशन था वहां पर भी कंट्रीज ने सपोर्ट किया था, और इसकी वजह से 2023 को डिक्लेयर किया गया है ईयर ऑफ मिलेट। अब ये जो प्रपोजल है दोस्तों, इसको सेवेंटीन सेवेंटी कंट्रीज ने बैक किया था। इंडियन एम्बेसी जो है बीजिंग के अंदर, शंघाई के अंदर, गुंजाओ, हांगकांग, वहां पर अनाउंस कर रही है कई सारे प्रोग्राम्स ताकि जो Millets है उसको और ज्यादा पॉपुलराइज किया जाए। इसको देखते हुए आपको पता होगा कि यहां पर भारत जो है इस समय जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंटशिप संभाल रखा है, तो हमारे पास एक बड़ा अपॉर्चुनिटी है कि जी ट्वेंटी जो कि विश्व का अगर आप देखोगे तो जो टॉप ट्वेंटी कंट्रीज होती हैं विश्व की ज़्यादातर जो बड़ी इकोनॉमीज हैं, वहां पर अगर हम इसको पॉपुलर कर दें तो इसका बड़ा फायदा हो सकता है। तो इंडिया ने अभी रिसेंटली क्या है कि एक ड्राफ्ट लॉन्च किया था ताकि मिलेट के प्रोडक्शन और कंजम्पशन को एनकरेज किया जाए। जैसे कि अभी बेंगलुरु के अंदर क्या हुआ था कि मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस की मीटिंग हुई, उसके पहले क्या है कि इंदौर में, मध्य प्रदेश के इंदौर में जो एग्रीकल्चर मिनिस्टर्स हैं जी ट्वेंटी देशों के, उनकी यहां पर मीटिंग हुई थी और उसमें मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर के जो ज्वाइंट सेक्रेटरी हैं उन्होंने इंट्रोड्यूस किया था मीरा। अब क्वेश्चन यह है कि मीरा क्या है, आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। इसका मतलब है millet international initiative for research and awareness. यहां पर एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री का कहना है कि इसका एम होगा ताकि यहां पर जो मिलेट से रिलेटेड रिसर्च प्रोग्राम्स हैं इंटरनेशनल लेवल पर उसको कोऑर्डिनेट किया जाए। और इसके साथ साथ यहां पर इंटरनेशनल ईयर जो है, जो हम सेलिब्रेट कर रहे हैं 2023 में ईयर ऑफ मिलेट, उसके तहत कई सारे ऐसे इवेंट्स हैं, कई सारे ऐसे कॉन्फ्रेंसेज हैं, स्टैम्प्स जारी किए जाएंगे, कॉइन्स जारी किए जाएंगे। तो इसके बारे में अवेयरनेस धीरे धीरे फैलेगी और लोग इसका कंजम्पशन बढ़ाएंगे, अपने खाने में मिलेट्स का इस्तेमाल करेंगे। सेंटर के द्वारा ऑल्सो प्लान किया जा रहा है कि भारत को हमें ग्लोबल हब बनाना है मिलेट्स के लिए। जहां तक इसके एम की बात है तो देखिए यहां पर एम यही है कि रिसर्च ऑर्गेनाइजेशंस जितने भी हैं दुनिया भर में मिलेट से रिलेटेड, उनको कनेक्ट किया जाए और उनको फंडिंग भी दी जाए, उनको सपोर्ट किया जाए ताकि इसके बारे में और ज़्यादा रिसर्च हो और इसका पॉपुलर जो है हम परसेप्शन लोगों के बीच बना सकें। अब ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट इसीलिए हो जाती हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया भारत के पास जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंटशिप है और इसी की वजह से हम इसका ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल कर सकते हैं। तो एक तो आपको ये समझना है कि इसका मेन एम है कि यहाँ पर जो कनेक्ट है मिलेट रिसर्च ऑर्गेनाइजेशंस के बीच में वो बनाया जाएगा, एक वेब प्लेटफॉर्म बनाया जाएगा जहां पर जितने भी रिसर्चर्स हैं, इंटरनेशनल रिसर्च कॉन्फ्रेंसेज हैं वो कंडक्ट कराए जाएंगे और साथ ही साथ इसके बारे में अवेयरनेस फैलाया जाएगा। अब जहां तक इसके फंडिंग की बात है, मतलब कि ये जो मीरा है उसका फंडिंग कैसे होगा, क्या भारत अपनी तरफ से अपनी जेब से पैसा भरेगा? देखो भारत एक प्रकार से इसका जो इनिशियल अमाउंट है, जो सीड मनी कहते हैं ना, इनिशियली कुछ पैसा लगाना, वो भारत की तरफ से लगाया जाएगा। फिर इसके अलावा जी ट्वेंटी के जो बाकी के मेंबर कंट्रीज हैं वो यहाँ पर मेंबरशिप फी के तौर पर पैसा देंगे और उसके माध्यम से ये जो इनिशिएटिव है उसको लॉन्च किया जाएगा। इसका जो सेक्रेटरिएट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ध्यान रखना है, वो होगा दिल्ली के अंदर। और क्योंकि भारत एक मेजर प्रोड्यूसर है मिलेट का, तो दिल्ली के अंदर यहां पर क्या है कि सेक्रेटरिएट होने से जितने भी इंडस्ट्री रिसर्च बॉडीज हैं वहां से जो भी फ्लो ऑफ इन्वेस्टमेंट आएगा उसको इंश्योर किया जा सकेगा अच्छे से भारत के द्वारा। अब यहां पर जाने से पहले एक और क्वेश्चन आपके मन में आ सकता है कि मैं बार बार मिलेट्स की बात कर रहा हूं, ये मिलेट का मतलब क्या है? देखो एक तो नॉर्मल जो कई सारे अनाज होते हैं हम खाते हैं, राइस हो गया, वीट हो गया, लेकिन हम उसके अलावा जो छोटे छोटे अनाज होते हैं, जैसे आपने सुना होगा ज्वार के बारे में, बाजरा के बारे में, रागी के बारे में, ये सब आप देख सकते हो। इस तरह के छोटे छोटे जो अनाज हैं ये इन्हीं को कहा जाता है मिलेट्स। इनकी खास बात ये होती है कि जो राइस और वीट हम उगाते हैं, गेहूं और अनाज उगाते हैं जो हम, वो बहुत ज़्यादा पानी का कंजम्पशन करते हैं। तो उनको, उनको यहाँ पर अगर हमें उगाना है राइस को, वीट को, तो गेहूं को, तो उसमें बहुत ज़्यादा पानी जाता है, इरिगेशन की फैसिलिटीज चाहिए बड़े मात्रा में। मानसून फेल हो गया तो वो क्रॉप्स फेल हो जाते हैं भारत के अंदर, इजंट इट। लेकिन यहाँ पर ये जो मिलेट्स हैं उनको बहुत कम पानी चाहिए होता है in comparison to rice and wheat, और इसी की वजह से यहाँ पर हम इसको ज़्यादातर एरियाज में उगा सकते हैं। अभी अगर आप देखोगे दुनिया भर में 130 कंट्रीज में मिलेट्स को उगाया जाता है और लगभग आप कह सकते हैं कि more than half a billion people in Asia and Africa, वो उनका जो मिलेट्स है वो ट्रेडिशनल फूड रहा है। मतलब बहुत पहले से प्री हिस्टोरिक टाइम्स मैंने आपको बताया ना, वहां से ये लोग खाते आ रहे हैं। ग्लोबली अगर हम बात करें जो सबसे पॉपुलर मिलेट है, जो सबसे ज्यादा प्रसिद्ध है मिलेट, वो है आपका ज्वार। ज्वार सबसे ज्यादा अगर आप देख सकते हैं तो US, China, Australia, India, Argentina, Nigeria, Sudan, यहां पर इसको उगाया जाता है। फिर, फिर इसके बाद अलग एक और जो मेजर मिलेट क्रॉप है उसका नाम है बाजरा। और बाजरा आप देखोगे तो कुछ अफ्रीकन कंट्रीज में और भारत में तो उगाई जाता है। मिलेट्स आपको ध्यान रखना है, ये राबी क्रॉप नहीं है, ये है खारिफ क्रॉप। खारिफ क्रॉप मतलब मानसून के समय आपको पता है इसकी सोइंग होती है और विंटर से पहले हार्वेस्टिंग हो जाती है। जो राबी है वो विंटर के समय आपका उगाया जाता है, ये राबी क्रॉप नहीं है। जो मिलेट्स है वो आपका खारिफ क्रॉप है। एंड 2018-19 का जो एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री का डेटा है उसमें ये कहा गया है कि बाजरा, ज्वार और रागी, ये तीनों अगर आप देखोगे तो भारत में जितना भी ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया है उसमें से सेवन, सेवन परसेंट हिस्सा ये अकेले तीन क्रॉप लेते हैं। तो भारत के अंदर बड़ी मात्रा में इसको उगाया जाता है। लेकिन इसके साथ साथ आपको ये भी समझना है कि ये बहुत ही ज़्यादा न्यूट्रिशियस होता है। इनफैक्ट आप देख पाओगे एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री ने डिक्लेयर किया है कि ज्वार, बाजरा, रागी, फिर इसके अलावा और भी कुछ जो मिलेट्स हैं वो हाई न्यूट्रिटिव वैल्यू रखते हैं। ये न्यूट्री सीरियल्स इनको कहा जाता है। मतलब जो गरीब इंसान है वो ज़्यादा चीज़ें अफोर्ड नहीं कर सकता, तो अगर इसी को खा लेता है तो उसका जो न्यूट्रिशियस बैलेंस है वो आसानी से बना रहेगा। अभी आपको याद होगा अभी जो बजट आया था उसमें निर्मला सीतारमन जी ने अनाउंस किया था, डिस्क्राइब किया था कि मिलेट को एज अ श्री अन्न के नाम से अनाउंस किया था। बजट स्पीच में उन्होंने धन्यवाद दिया था फार्मर्स को, जो स्मॉल फार्मर्स हैं जिन्होंने इसको उगाया है, मिलेट्स उगाते रहते हैं और देश के नागरिकों का पेट भरते रहते हैं, और ये भारत का कई दशक सदियों से इंटीग्रल पार्ट रहा है। तो इसको बड़ी मात्रा में हर जगह, इनफैक्ट मैं गया था, सूरजकुंड मेला हुआ था, वहां पर देखा तो इसको बड़े पैमाने पर प्रमोट किया जा रहा था। कई जगह मेट्रो स्टेशन पर आप देखिए, होर्डिंग्स देखिए, हर जगह जो है जी ट्वेंटी से लेकर हर जगह मिलेट्स को लेकर भारत काफ़ी ज़्यादा जो है एग्रेसिव हो रहा है, इसको प्रमोट करने की कोशिश कर रहा है। तो यही पूरा वीडियो था। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हैं कि Crop grown to protect main crop, मतलब एक तो मान लो मेन क्रॉप है, उसके साथ साथ एक और क्रॉप को उगाया जाता है ताकि मेन क्रॉप को प्रोटेक्ट किया जा सके, उसको सपोर्ट दिया जा सके। तो क्या बता सकते हो कि यहां पर उसके साथ जो सपोर्टिंग क्रॉप होता है उसको हम क्या कहते हैं इन चार में से? इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया, UPSC की अगर आप तैयारी कर रहे हो, use code Ankit live to get maximum discount. And I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
Study I Q I A S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।